तो आप सबका स्वागत है solo leveling के एक और नए एपिसोड में। और आज हम बात करने वाले हैं solo leveling के सीजन टू के एपिसोड नाइन के बारे में। और हमने पहले के एपिसोड में ये देखा था कि संग अपनी रैंक को चेक कराने के लिए कोरिया के हंटर एसोसिएशन में गया था। और संग को उस जगह में जाके यह पता चलता है कि उसकी रैंक तीन दिन के बाद ही चेक होगी। और संग हंटर एसोसिएशन के चेयरमैन से भी मिलता है। और जो चेयरमैन होते हैं वो संग को हंटर एसोसिएशन ज्वाइन करने के लिए बोलते हैं। लेकिन यहाँ संग चेयरमैन से कहता है कि आप मुझे ज्वाइन कराने के लिए इतनी कोशिश क्यों कर रहे हैं? और यहाँ चेयरमैन संग से कहते हैं कि आप कोरिया की टॉप फाइव गिल्ड के बारे में तो जानते ही होंगे। और जो कोरिया है उसके टॉप फाइव मेजर गिल्ड है। फर्स्ट गिल्ड है हंटर गिल्ड, सेकंड है फेम गिल्ड, और थर्ड है टाइगर गिल्ड, और फोर्थ है फिन गिल्ड, और नंबर फाइव में है नाइट गिल्ड। और अभी ये पांचों गिल्ड पावर के मामले में एक जैसे हैं, लेकिन आपने इनमें से किसी भी गिल्ड को ज्वाइन कर लिया तो जो पावर लेवल है उसका बैलेंस बिगड़ जाएगा। और आप ये बात जानते होंगे कि गवर्नमेंट की लॉ का यूज करके हंटरों को कंट्रोल नहीं किया जा सकता, लेकिन जो हंटर एसोसिएशन है वो ऐसा कर सकती है। और यहाँ संग मनी मन कहता है कि इस वर्ल्ड में मैजिक बीस्ट इकलौते मॉन्स्टर नहीं है और जो हंटर है वो मॉन्स्टर जैसे ही है। और यहाँ चेयरमैन संग से कहते हैं कि मिस्टर संग आपने क्या डिसाइड किया है? और यहाँ संग कुछ भी नहीं बोलता है। और संग मनी मन कहता है कि ये एक बुरा ऑफर नहीं है और ये बात मैं जानता हूँ कि कोई नॉर्मल इंसान होगा तो वो इस ऑफर को इजिली एक्सेप्ट कर लेगा, क्योंकि वो मिस्टर गो की वजह से जल्दी सक्सेस पा लेगा और उनके गवर्नमेंट के अंदर भी अच्छे कनेक्शन है और मिस्टर गो मुझसे भी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। और मैंने ये सोचा था कि मैंने बहुत अच्छा level-up किया है, लेकिन ये काफी नहीं है। और चेयरमैन भी मनी मन ये कहते हैं कि हंटर एसोसिएशन का मेजर गिल्ड से कोई भी कनेक्शन नहीं है और इसलिए हंटर एसोसिएशन उन गिल्ड को रोक सकती है और इस कंट्री को भी हंटर एसोसिएशन की बहुत ज्यादा जरूरत है। और चेयरमैन ये भी कहते हैं कि मेरे पास ज्यादा टाइम नहीं बचा है क्योंकि मैं बहुत ज्यादा ओल्ड हो चुका हूँ, मुझे जल्दी से जल्दी अपना नया सक्सेसर ढूंढना पड़ेगा। और यहाँ संग चेयरमैन से कहता है कि सर मुझे माफ कर देना। और चेयरमैन ये सुन के बहुत ज्यादा शौक हो जाते हैं। और चेयरमैन मनी मन ये कहते हैं कि आखिरी में इसे भी पैसे चाहिए। और यहाँ संग चेयरमैन को कहता है कि मैं फाइट करना चाहता हूँ। और ये सुन के चेयरमैन बहुत ज्यादा हैरान हो जाते हैं। और चेयरमैन कहते हैं कि तुम्हारा मतलब ये है कि तुम मैजिक बीस्ट से फाइट करना चाहते हो। और उसमें संग हाँ बोलता है। और यहाँ संग मनी मन ये सोच रहा होता है कि जो हंटर एसोसिएशन होती है वो भी रेड करती है, लेकिन ये लोग डी रैंक या ई रैंक वाले गेट में ही रेड करते हैं। और मैंने इन लोगों को ज्वाइन कर लिया तो मैं अपनी लेवल को कभी बढ़ा नहीं पाऊंगा और मुझे हंटर के रूप में ग्रो करते रहना है। और संग चेयरमैन को ये कहता है कि मैं डंजन में बिलोंग करता हूँ। और ये सुन के चेयरमैन बहुत ज्यादा हैरान हो जाते हैं। और चेयरमैन मनी मन ये कहते हैं कि मैं ये विश्वास नहीं कर सकता, लेकिन इसकी आंखों से ये पता चल रहा है कि ये बहुत ज्यादा सीरियस है। और चेयरमैन अपने दिल में हाथ रखते हुए कहते हैं कि मुझे ये याद नहीं कि मैंने लास्ट टाइम ऐसा कब फील किया था। और चेयरमैन मनी मन ये भी कहते हैं कि मुझे ये चीज नहीं पता था कि मेरा दिल अभी भी इतना तेज धड़क सकता है और मैं दस साल या बीस साल यंगर होता तो मैं यंग हंटरों के साथ मिलकर फाइट कर सकता। और यहाँ संग खड़े होकर कहता है कि घर में मेरी छोटी बहन अकेली होगी, इसलिए मुझे जाना होगा। और यहाँ चेयरमैन संग को कहते हैं कि तुमने बात करने के लिए टाइम निकाला, उसके लिए धन्यवाद। और संग जाते हुए मिस्टर वू से कहता है कि मिस्टर वू आपकी आंखें सही में बहुत ज्यादा अच्छी है और मैंने डबल डंजन के अंदर जो बीस्ट थे मैंने उन्हें डिफीट नहीं किया था। और ये सुन के मिस्टर वू भी बहुत ज्यादा हैरान थे। और यहाँ मिस्टर वू मनी मनी ये कहते हैं कि फिर किसने डबल डंजन को क्लियर किया होगा। और यहाँ चेयरमैन मिस्टर वू से कहते हैं कि जब हीलिंग मैजिक डिस्कवर हुआ था तो मुझे ये लगा था कि मेरी एजिंग बॉडी से मुझे छुटकारा मिल जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। और जो हीलिंग मैजिक है वो एजिंग को रिवर्स नहीं कर सकती। और जो मेजर गिल्ड है वो नए नए हंटरों को रिक्रूट करते जा रहे हैं और जो हमारी कंट्री की मिलिट्री फोर्स है वो भी उनके सामने कुछ भी नहीं है। और जैसे हंटर एसोसिएशन खत्म हो जाएगी तो ये लोग पूरी तरह से आउट ऑफ कंट्रोल हो जाएंगे। और यहाँ मिस्टर वू चेयरमैन से कहते हैं कि सर आप हंटर एसोसिएशन के लीडर हैं, लेकिन यहाँ चेयरमैन कहते हैं कि तुम सही कह रहे हो, मुझे ये लगता था कि मेरे पास पावर है जिससे मैं इन लोगों को कंट्रोल में रख पाऊंगा, लेकिन मैं यहाँ गलत था। और मिस्टर वू जितने भी मेरे यहाँ शेड्यूल है उन सबको क्लियर कर दो। लेकिन यहाँ मिस्टर वू कहते हैं कि सर आज आपकी प्राइम मिनिस्टर के साथ मीटिंग है। लेकिन यहाँ चेयरमैन कहते हैं कि मेरा मूड नहीं है किसी ओल्ड गीजर के ऊपर अपना टाइम वेस्ट करने का, और क्या ख्याल है ड्रिंक में चलने का। और इसके बाद हमें वंगडंगसो के पास ले जाया जाता है और हमें यहाँ दिखाया जाता है कि वंगडंगसो को संग का फादर बहुत बुरी तरह से मार रहा होता है। और यहाँ वंगडंगसो की अचानक से आंख खुलती है और वंगडंगसो यहाँ ये सब सपना देख रहा था। और यहाँ वंगडंगसो की हालत बहुत ज्यादा खराब होती है। लेकिन इस जगह में वंगडंगसो से मिलने के लिए यूएस के डायरेक्टर आ जाते हैं और वो वंगडंगसो से कहते हैं कि मैं तुमसे कुछ पूछना चाहता हूँ कि तुम इस बात से श्योर हो कि संग हिल वोंग एक मैजिक बीस्ट है। और यहाँ वंगडंगसो कहता है कि तुम ये कहना चाहते हो कि मैंने किसी इंसान में अटैक किया है। लेकिन यहाँ चेयरमैन कैमरे की रिकॉर्डिंग वीडियो दिखाते हुए कहते हैं कि मैंने ये कभी सुना नहीं है कि किसी मैजिक बीस्ट ने इंसानों की मदद की है, और क्या तुम्हें अभी भी लगता है कि ये इंसान बीस्ट है। लेकिन यहाँ वंगडंगसो डायरेक्टर से ये सवाल पूछता है कि तुमने ये सुना कि डंजन के अंदर से कोई इंसान बाहर आया है। और ये सुनने के बाद डायरेक्टर एकदम चुप हो जाते हैं। और यहाँ डायरेक्टर जाने से पहले ये कहते हैं कि ठीक होने के बाद बीरो गिल्ड में आ जाना, क्योंकि उस जगह में तुम्हारे से मुझे फाइल को फिलअप कराना है। और यहाँ वंगडंगसो डायरेक्टर से ये पूछता है कि संग हिल वोंग का क्या हुआ। और यहाँ डायरेक्टर ये बताते हैं कि वो फाइट के बाद उस जगह से गायब हो गया था और हम लोग उसे ट्रैक करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन हमें ये सोल नहीं है कि हम उसे कैप्चर कर पाएंगे कि नहीं। और वो भी इतना स्ट्रॉन्ग है कि उसने तुम्हें भी डिफीट कर दिया है। और यहाँ वंगडंगसो संग की फादर की बात याद कर रहा होता है और संग के फादर ने वंगडंगसो को ये बोला था कि कोरिया के अंदर तुम अपना एक कदम भी मत रखना, और ये चीज मैं अपने बेटे के लिए नहीं बोल रहा हूँ, मैं तुम्हारे ही अच्छे के लिए बोल रहा हूँ। लेकिन तुमने इसके बाद भी कोशिश की तो मैं ये पक्का करूंगा तुम्हें मरने के बाद भी पीस ना मिले। और यहाँ वंगडंगसो गुस्से में कहता है कि उसकी हिम्मत कैसे हुई मुझे धमकाने की, और मैं ये जानता हूँ कि वो कौन सी जगह में जाने वाला है। और उसके बाद जाने से पहले मुझे कुछ आइटम चाहिए रहेगा और मुझे गिल्ड में कांटेक्ट करना पड़ेगा उन आइटम को लेने के लिए, और उसके बाद मैं उसे कैप्चर कर लूंगा।
और जैसे मैं ठीक होऊंगा मैं वैसे उसे खत्म कर दूंगा। और इसके बाद हमें संग के पास ले जाया जाता है और यहाँ संग अपने कंप्यूटर के अंदर ऑनलाइन वेपन देख रहा होता है। और हमें यहाँ ये बात पता चलती है कि ऑनलाइन मार्केट और ऑफलाइन मार्केट में डंजन के अंदर रेड करने में जो वेपन मिलते हैं उन्हें बेचा और खरीदा जाता है। और कोरिया में ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो ऐसे मार्केट से वेपन खरीदते और बेचते हैं और अच्छी क्वालिटी का वेपन एक हंटर की लाइफ को भी बचा सकता है, यानी कि एक अच्छा वेपन आपको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करा सकता है। लेकिन जो डी और ई रैंक के हंटर होते हैं वो ऐसे वेपन को अफोर्ड नहीं कर सकते और ऐसा इसलिए है क्योंकि उनकी रैंक की वजह से उन्हें इतने पैसे नहीं मिलते हैं। और जितने भी वेपन होते हैं वो मैजिक से इम्ब्यून होते हैं और इसका मतलब ये है कि जो डी रैंक की स्वॉर्ड होती है वो भी बहुत महंगी होती है और जो सी रैंक और उसके ऊपर के हंटर होते हैं वो लोग अच्छे पैसे कमा पाते हैं, इसलिए वो अच्छे वेपन को अफोर्ड कर सकते हैं और इससे उन्हें प्रोटेक्शन मिल जाती है। और जो हाई रैंकिंग के हंटर वेपन यूज करते हैं उनकी कॉस्ट मिलियन या बिलियन तक की होती है। और यहाँ संग ये कहता है कि यहाँ सब कुछ बहुत ज्यादा महंगा है। और यहाँ संग ये भी कहता है कि मुझे ये लगा था कि मैंने बहुत अच्छे पैसे जमा कर लिए हैं, लेकिन मुझे ये नहीं लगता कि मैं इन्हें अफोर्ड कर पाऊंगा। और संग ये भी कहता है कि डीमन क्रिस्टल के अंदर ऐसे डीमन होंगे जो फायर अटैक करते होंगे और पहले ही डीमन क्रिस्टल में आग लगी हुई है और अपने आप को जलने से बचाने के लिए मुझे कोई आइटम चाहिए रहेगा। और यहाँ संग अपने शॉप से बाय करने का कुछ सोचता है, लेकिन संग को शॉप के अंदर कोई काम की चीज नहीं मिलती है। और यहाँ संग ऑरेंज ऑफ को बेचने का सोच रहा होता है क्योंकि इसे बेचने से संग को एक अच्छा आर्टिफैक्ट मिल जाएगा। और संग से हमें ये भी पता चलता है कि आर्टिफैक्ट का यूज करके थर्टी और ट्वेंटी परसेंट स्ट्रेंथ इंक्रीज होती है। और संग ये बोलता है कि ये ऑल अटैक की पावर को डबल कर देता है, इसलिए इसके भी बहुत ज्यादा अच्छे पैसे मिलेंगे। और मैं ये चाहता था कि मैं इसे ब्लैक मार्केट में बेचूं, लेकिन परेशानी ये है कि मुझे ये चीज बतानी पड़ेगी कि ये चीज मुझे कहाँ से मिली है। और जब लोगों को ये पता चलेगा कि एक ई रैंक हंटर के पास एक अच्छा आर्टिफैक्ट है तो वो लोग इसके बारे में बात करने लगेंगे। और ये लगता है कि मुझे अपने न्यू एस क्लास लाइसेंस के लिए वेट करना पड़ेगा। और अगर मेरे पास ए रैंक गेट में घुसने का कोई रिकॉर्ड होता तो कोई भी मेरे ऊपर शक नहीं करता कि ये मेरे पास कहाँ से आया है। लेकिन मैं एक ई रैंक हंटर हूँ और इसलिए मुझे कोई भी हाई रैंकिंग की रेड में ज्वाइन नहीं करने देगा। और यहाँ संग कंप्यूटर में ये देखता है कि कोई लो रैंकिंग के हंटर को रिक्रूट कर रहा है। और उसके बाद हमें चेयरमैन दिखाए जाते हैं और यहाँ मिस्टर वू संग की इन्फॉर्मेशन चेयरमैन को देते हैं। और यहाँ चेयरमैन ये कहते हैं कि इस फोटो को चार साल पहले लिया था और ये देखने में बहुत ज्यादा यंग है। और यहाँ मिस्टर वू ये कहते हैं कि sungjinwoo को वीकेस्ट हंटर कंसीडर किया गया है और इस फाइल के अंदर संग की पूरी रिपोर्ट है। और यहाँ चेयरमैन ये कहते हैं कि ये एकदम सुसाइड मिशन में जाने जैसा है, लेकिन ये फॉल्स रैंकर भी हो सकता है। लेकिन यहाँ मिस्टर वू ये बताते हैं कि मैंने ये पता किया है कि sungjinwoo एक फॉल्स रैंकर नहीं है। तो यहाँ चेयरमैन ये कहते हैं कि ये चीज पॉसिबल है कि वो हाल ही में रीअवेकनिंग नहीं हुआ है। और यहाँ मिस्टर वू मनी मनी ये कहते हैं कि अगर ऐसा होता तो संग डबल डंजन के अंदर अपने साथियों को मरने नहीं देता। और चेयरमैन को संग की रिपोर्ट से ये पता चलता है कि संग जब रेड में जाता था तो उसे चोटें लगती रहती थी और यहाँ मिस्टर वू संग की फैमिली की कंडीशन भी चेयरमैन को बताते हैं। और यहाँ चेयरमैन ये कहते हैं कि ऐसे लोग बहुत कम बचे हैं इस दिनों में। और यहाँ मिस्टर वू चेयरमैन को ये बताते हैं कि हमें ये बात पता चली कि संग रेड को ज्वाइन करने वाला है और ये रेड हंटर गिल्ड का पार्ट है। और ये सुन के चेयरमैन हैरान हो जाते हैं। और यहाँ चेयरमैन मनी मन ये सोच रहे होते हैं कि वो ऐसे ही बात कर रहा था और असलियत में उसके हंटर गिल्ड के ऑफर में उसका इंटरेस्ट था। और यहाँ मिस्टर वू ये कहते हैं कि मेरे सोर्सों के जरिए मुझे ये पता चला है कि संग स्ट्राइक स्क्वाड को ज्वाइन नहीं कर रहा है, वो माइनिंग टीम को ज्वाइन कर रहा है। और ये सुन के चेयरमैन फिर से हैरान हो जाते हैं। और उसके बाद हमें एक वर्कर के पास ले जाया जाता है और वो वर्कर कहता है कि तुम एक ई क्लास हंटर हो। और यहाँ संग हाँ बोलता है। और वो वर्कर संग से ये पूछता है कि तुम्हारे पास इस काम को करने का कोई एक्सपीरियंस है? लेकिन यहाँ संग कहता है कि मेरे पास कोई एक्सपीरियंस नहीं है। और यहाँ वो वर्कर संग के कंधे में हाथ रख के ये कहता है कि नर्वस मत होना, तुम्हारे जैसे यहाँ और भी हंटर है। और वो वर्कर ये भी कहता है कि जाने से पहले आराम कर लो और जाने के टाइम में अपने टूल को मत भूलना। और यहाँ संग मनी मन ये कहता है कि हाई रैंकिंग का डंजन बहुत ज्यादा बड़ा होता है, तो इसलिए एक स्ट्राइक स्क्वाड सबको संभाल नहीं सकती और इसलिए दो टीम में काम बटा हुआ है। और पहले टीम है स्ट्राइक स्क्वाड जो मैजिक बीस्ट को संभालेगी और सेकंड स्क्वाड है माइनिंग स्क्वाड की जो क्रिस्टल और बीस्ट के बॉडी को कलेक्ट करने का काम करते हैं। और माइनिंग स्क्वाड डंजन के अंदर तभी जाती है जब पहली टीम डंजन के बॉस को डिफीट कर दे। और संग मन में ये भी कहता है कि डंजन के अंदर बिजली काम नहीं करती है, इसलिए हम मशीन का यूज नहीं कर सकते और इसलिए हमें पुराने तरीके से काम करना पड़ेगा। और यहाँ संग कहता है कि इस टूल के अंदर भी मैजिक फ्यूज है। और यहाँ संग ये कहता है कि ये ए रैंक का गेट है और अच्छा हुआ कि मैं इस जगह में आया हूँ और वैसे भी मुझे इस डंजन के अंदर कभी ना कभी तो घुसना ही था। और उसके बाद हमें डंजन के अंदर का सीन दिखाया जाता है। और यहाँ जोंगिन ये कहता है कि ये डंजन बहुत ज्यादा बड़ा है, इसलिए मैंने जो सोचा था उससे ज्यादा टाइम लगने वाला है, लेकिन हमने इसे कुछ ज्यादा लंबा खींचा तो हम दूसरे टीम के शेड्यूल को बिगाड़ देंगे। लेकिन यहाँ अचानक से बड़े बड़े monsters भी आ जाते हैं अटैक करने के लिए। और यहाँ जोंग इन अपनी सिगरेट को फेंकते हुए और अपनी फायर पावर का यूज करता है और इस जगह में बहुत बड़ा धमाका होता है। और यहाँ जोंग इन कहता है कि टैंक तैयार हो जाओ क्योंकि स्टॉर्म इस तरफ आने वाला है। और जो टैंक होते हैं वो सील्ड को लेके एकदम तैयार हो जाते हैं और जितने भी टैंक थे उनने एक सर्कल बना लिया था जिससे इन्हें अटैक से कुछ भी ना हो। और यहाँ जोंग इन कहता है कि हम जली हुई बॉडी का कुछ नहीं कर सकते, इसलिए मैंने होल्ड बैक किया है और मैं इसको लेके ये श्योर नहीं हूँ कि ये डंजन कितना अंदर गया होगा, लेकिन जो शुरू में बीस्ट होंगे वो राख बन चुके होंगे। और जो जोंग इन की टीम होती है वो ये देख के बहुत ज्यादा इंप्रेस हो जाती है। और आग बुझने के बाद जोंग इन कहता है कि चलो मैं तुम्हें बाहर तक सेफली ले जाता हूँ और जलने की स्मेल की वजह से थोड़ा सा ध्यान देना क्योंकि मैं ये जानता हूँ कि तुम्हारी नोज सेंसिटिव है। और उसके बाद हमें बाहर का सीन दिखाया जाता है और यहाँ दूसरी टीम कब से वेट कर रही होती है डंजन के अंदर जाने के लिए। और यही अंडर एसोसिएशन का बंदा ये कहता है कि मैं ये प्रॉमिस करता हूँ कि उनका काम ऑलमोस्ट खत्म हो चुका है और इसलिए थोड़ा सा वेट और कर लो। और इसकी थोड़ी देर बाद स्ट्राइक उसको डंजन के अंदर से बाहर आने लगती है और संग मन मन ये कहता है कि फाइनली इन लोगों ने काम कर दिया। और संग मन में ये भी कहता है कि ये लोग इस कंट्री के बेस्ट स्ट्राइक स्क्वाड हैं। और संग जोंग इन को देख के अपने हेलमेट से अपने आप को छुपा लेता है और डंजन के अंदर से एक लड़की भी बाहर निकलती है।
और संग मन में ये भी कहता है कि ये हंटर गिल्ड की वाइस गिल्ड मास्टर है। और ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। और मुझे पता है कि ये वीडियो बहुत ज्यादा लेट आई है, लेकिन मैं आप सबको ये बता दूं कि इसमें मेरी गलती नहीं है, क्योंकि जिससे मैं अपनी वॉइस को रिकॉर्ड करता हूँ वो माइक ही खराब हो गया था। और जैसे मेरा माइक खराब हुआ वैसे मैंने 24 को नए माइक के लिए ऑर्डर कर दिया था और जो मेरा ऑर्डर था वो डिले हो गया, इसलिए मेरा माइक भी बहुत ज्यादा लेट आया है और इसी रीजन की वजह से वीडियो इतनी ज्यादा लेट आई है। और हम सब मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में। सायोनारा।